ये भाई ये उठा मर्दे देखा सुरत चड़ा इल्बाई उठा इबंबाई है काउना है उठा अभीले सुतल बाड़ा भाई ये भाजान का लाहने अम्बू अभीता कुद्रल नहीं के अच्छा लावत है तु शराप पिके अच्छा आईल बाड़ा रात की चड़ाल बहीं तक नहीं के उत्रल तु आईल बाड़ा हम पूजा पाठ करीले तु हमार धर्म भस्ट करें आईल बाड़ा तु लोगे इंक पास कोनू काम धंदर तो बाना दिन बेखा पिया मस्त तु शूतल रहा नाई ब बाई है ला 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 ने बुगवा कलाई एरपोर्ट पहुंचने तो सीधा बार में पहुंच गए लिया और तो बार में जाके बावाल मचा देला एक चीज़ बताओ बंबाई अउला के तौर का मकसद दा मकसद एकदम साथब है सादी उंकरा बाद हनीमून मानाई अनीमून गेकरा साथ युकरा सांगे युकरा था थे नके तोरा साथे अठ्छा यह हम पूछळता नी चाधिया केकरा साथे करवा है हसी ना कर दो कर दो कर दो कर दो मैं मैं न्यूस वाले आपके बारे में जूटी खबर दिखा रहे हैं टीवी पर कैसे जूटी खबर किसी सिर्फिरे ने आपको अपनी गल्फरेंड बताया है और इसी खबर को बढ़ा चड़ा कर न्यूस चैनलों पर दिखाया जा रहा है मैडम आज हम आपको एक ऐसे लड़के की तस्विर दिखाने जा रहे हैं जो अपने आपको हसीना खान का बॉइफिर्ण बता रहा है अब देखना यह है कि हसीना खान इस बात को मानती है या नहीं कौन ही लड़का जो बे मौत मरना चाहता है इसका पायो डेटर निकालो मुझे अभी के भी दो जी मैं वा भाईया उरे बंबाई में मशूर हो गया लेकिन यह खुशिक बात नहीं छे उसीना खान के मालूम पड़ी ना तो मरवा दी मरवा दी उस सब छोड़ इस सोच कि अगर तो भाभी हमरा प्यार में पगला के खोली तक आ गई ली तते उकर स्वागत कैसे कर वे अरे ताता उँ आई ता आपन खाले-खाले स्वागत कर आई ना उपहले तो हरा के ठोकी ओकरे बाद हमरा की एबाई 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 बगवाल मा ना आवा कुना आज हमरा भगवान से ज़्यादा अपना दिल पर भरोसा हो गई कहें से कि हमार दिल कहत रहे कि आज हसीना के हसीन चेहरा के सक्षाद दर्सन हो जाई तो तुम मेरे बॉश्ट्रिंड हो और मैं तुमसे प्यार करती हूँ फिलहाल तो मैं ही करता हूँ धिरे धिरे आप भी करने लगोगी मुझे पक्का यकीन है मुझे बदनाम करने का अंजाम जानता है तू मैं बदनामी का बदला बली चड़ा कर लेती बिलकुल मेरी बली चड़ा दो लेकिन मारने से पहले एक बार सोचना जरूर क्या मैं तुमसे प्यार करके गुनाह किया क्या ए सुन यह देख रहे है तू मेरी यू चुट्की बजाते तेरी सारी मजनुगिरी उतार देंगे मजनुगिरी के साथ साथ गुन्डागिरी में भी अवल हूँ क्यों इन सब का जान लेना चाहती हूँ सुन नहीं मैं तुझे जानती हूँ और नहीं तुझे प्यार करती हूँ मेरा नाम अपने साथ जोड़ना बन कर मैं तुमसे प्यार करता हूँ न और उमीद है कि तुम भी मुझसे जल्द ही प्यार करोगी तो मुझे भी एक ही उम्मिद है कि तू अपना पागलपन छोड़ देगा वरना इसका भी इलाज है मेरे पास चलो ताय देता प्रभू अज़। असलाम वाले कुम भाय जान वाले कुम असलाम आओ, बेटा जी, आप हमारे लिए तो अभी भी बच्चे हो, लेकिन जमानी के लिए बड़े हो गया हो, हमें आप से कुछ ज़रूरी बात करनी है, बैठो पहले आप पानी पीजी सिथी क्या हुआ? बाई फोन कााड़ दिया अरे उस बेपुप को दूसर गरोन का मतला नहीं पता है क्या? बेटा जी, हम चाहते हैं कि अब आपका निकाह कर दिया जाए, तो अगर आपकी नजर में कोई लड़का हो तो हमें बता देजिए, नहीं भाईजन, अब तक तो कोई लड़का पसंद नहीं, तो हम देखें, आपकी मर्जी, तो बताईए कि हमारी बहन को कैसा शोहर चाहिए, फिरोज भाई, जिसके नाम से पुरा इंडिया का अपता है, मुझे ऐसा शोहर चाहिए, जिसके नाम से ही, खुद फिरोज खान का अप उठे, और उनकी सिट्टी पिट्टी गुल हो जाए, ऐसा शोहर चाहिए मुझे, फिटा जी, इंडिया में ऐसा लड़का मिलना तो नामुम्किन है, लेकिन अपनी बेहन के लिए हम अल्ना ताला से दुआ करेंगे, कि आपकी ख्वाइश ज़रूर पूरी हो, और हम खुद भी ऐसे लड़के से मिलना चाहेंगे, अब, हमें को ज़रूरी काम से दुबई जाना है, आप अपना ख्याल रखेगा, आएए, जी, हो जाएगा, और वो बगलवाया फार्मर्स, वो भी हो जाएगा, और बिल्लिंग लेका इस्ट्रक्शन का क्या पॉस्टेशन है, लेड़ी हुआ की नहीं अपना, आए जाने मन, तुम यहां, तो लो मैं भी आ गया, तो तुम मेरा पीछा करते करते यहां भी आ गया, जहां तुम रहो वहां मैं न रहू, ऐसा हो नहीं सकता, देखो मैडम, आप चलिए, चलिए, मैंडम, आप कलिए, आरे, आप प्रभू, एक बास बाल लिजिये, जबेकर से ग्रेटरी अतरा करम्बी है, तौइव, नजरे ना किसी से लड़ाओंगी, किसी से भी दिल ना लगाओंगी, किसी से भी दिल, किसी से भी दिल, हाँ नजरे मैं किसी से लड़ाओंगे, किसी से भी दिल ना लगाओंगे, यह कभी डलेगा ना अपना एका, प्यार की चार दिवारी में जब फोस जाओ की जान तुमको होगा नाय अनुमान की अब बच जाएंगे भगवान तुमको होगा नाय अनुमान की अब बच जाएंगे भगवान जूट के जबेला में न परना है, गटगट के हम को न बरना है जूट के जबेला में न परना है, गटगट के हम को न बरना है लाहे लाहे संगे संगे काटला तु जानी कहे तुझे रात बाड़ू पेहो दिल जानी लफसाओंगे बैयाबत में जान जान व्यार की चार दिवारे में जब फस जाओगी जान तुमको होगा नायोन मान की अब बजाएंगे भागवान तुमको होगा नायोन मान की अब बजाएंगे भागवान चार बना की चार लेते हैं ये लड़के भी धूखा हैं देते हैं देखा तु हमारा से दिलावा लगा के सब सुख वहिया में पॉलिबू जहां के करता है बड़ी परिशाँ परिशाँ तुमको होगा नायन मान की अब बचाईगे भगवाँ तुरा होई नायन मान की अब बचाईगे भगवाँ बचाईगे भगवाँ देख दूंगी का I'm ready for my night out with my Ambrain Power Bank So is my phone Ambrain, India's number one power bank Now power, in your hands Namaskar, आज की ताजा खबर में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है हमारे सम्माद दाता से ये पता चला है कि सुपर सिंग और हसीना खान गार्डन में देखे गए इससे ये पता चलता है सुपर सिंग की कही हुई बात सत्सावित होती है ये देखी कुछ तस्वीर है इन तस्वीरों को देखकर ऐसा लग रहा है कि ये दोनों काफी खुश नजर आ रहे हैं और बहुत जल्द परिणय सुथ में बंदले वाले हों और कल मंबई में होने वाले बूचपुरी मौत समय कई दिगज कलाकार आने वाले हैं यूपी बियार और हमारे मारा सुथ इन न्यूज चैनल वालों का कुछ करना पड़ेगा मैडम दिन भर जूटी ख़बर दिखाते रहते हैं सहीगा तो रोखे वाली भाभी के प्यार अफ्तार पकड़ रहलबा इन न्यूज चैनल वाले भी हमनी के प्यार के पबलिसीटी करा थाने सा काला है फुटो ही आप काड़ानों खिच लेती मीडिया वाले के लागे काई से पहुच गाई ला है आज हमारे साथ इस्टूडियो में है मैडम मैम देखें न ये नूज चैनल वाले फिर से क्या दिखा रहें दन्यवाद सर आप हमारे दर्सकों को बताए कि हसीना खान से आपके पहली मुलाकात कब कहा और कैसी हुए थी पहली मिलन जब होई थी तो मैं 19 साल का था और दिन वेलेंटाइन देखा क्या मैं आपकी मदद कर सकता हूँ? नो थैंक्स, माइ ब्रदर इस कमिए जी, जी मैम, क्या आप भी इसे पहले से जानती हैं? SHUT UP! क्या तुम भी इसकी बात का यकिन करती हो? नहीं इसे तो मैं बताऊँगी अप अच्छा, फिर क्या होगा सर? आप दुबारा कब मिलें? दूसरी बार हम मिले घर पे आय जाने मन अरे आप यहां? जी हां प्यार जे रोग होला न वो बड़ी खतरनाक होला नहीं समय देखेला और नहीं जगे तैंक यू वाह सर, यह तो आपकी लब स्टोरी पूरी फिल्मों की तरह आगे बढ़ती जा रही है यह तो आपके प्यार की पहली सीडी थे न सर आगे बताए हसीना खान ने आपको ग्रीन सिगनल कब दिया और आपसे उनको प्यार कब हुआ हम लोगों की मुलाकात हुई नजरे लड़ी फिर प्यार तो होना ही था ओ, हाई हाई बाइदवे मेरा नाम सुपर सिंग है मेरा नाम हसीना खान वैसे आपके नाम के साथ-साथ आपका स्टाइल भी काफी सुपर है वो तो है तो क्या आप यहां रोज आते हैं? नहीं लेकिन जो पास में बीच है वहां हमेसा आता हूँ अच्छा सुनिये मेना जिम जाने का टाइम है मैं आपसे बाद में मिलती हूँ बाइ बाइ हे हाई अरे आज आप सुबा सुबा यहाँ आप ही ने तो बुलाया था मैंने मैंने कब बुलाया था क्यो? कल आपने बिना पूछे यह क्यू बता दिया था? क्या आप रोज सुबह सुबह बीच आते हैं ओ तो आप समझी गय हो तो मुझे आपसे एक और बात बोलनी थी I love you ना आपको कैसे पता कि मैं आपको I love you बोलने वाला हूँ जब कोई लड़का एक लड़की का पीछा कर रहा हो बातो ही बातो में उसे मिलने को बुला रहा हो तो लड़की समझ जाती कि लड़का उसे पसंद करता है अब आप जान ही गय हो कि मैं आपको पसंद करता हूँ तो आप भी अपना पसंद बता ही दीजी लड़ यू टू क्या हुआ इस जवाब के उमीद नहीं थी उमीद थी पर इतनी जल्दी नहीं रसीना जी कि लव स्टॉरी किसी फिल्मए लव स्टॉरी से कम नहीं है सर अगर ये लॉबी स्टोरी भोचपुरी के सुपर इस्टार्ट डारेक्टर सोजीत कुमार सिंग को मिल जाए तो एक बेहतरीन सिनेवा बना सकते हैं हाँ वो तो है सनो जी मैम इसमाजनो को फोन लगाओ और अभी के भी यहां बुलाओ हलो सुपर सिंग मैं हसीना खान की सेक्रेटरी बोल रही हूँ मैडम ने तुम्हें अभी के अभी बुलाया है आवा तानी आ रहा हूँ सर आप कहा जाने की बात कर रहे है मेरी गल्फरेंड का फोन था बुला रही है वो भी अभी के अभी आओ बेशरम आशिक तुम्हारा इंतिजार था तुम्हारा इंतिजार खतम हुआ जाने मन कहीं तुम इस बेशरम आशिकी बेशरमी देखकर दिल तो नहीं दे वैठी अगर ऐसा है तो मेरा बेशरम बनना काम्याब हुआ इंटर्विय में तो बहुत ही मजनुगिरी की बाते कर रहे थे तो चलो एक काम करते हैं क्या तुम इस लेला को पाने के लिए एक इम्तिहाद होगे इम्तिहान क्या जान भी दे दूँगा तुम्हारे लिए बोलो तो सही मैं लेफ से जा रही हूँ और तुम आओगे सीडियों से और तुम्हारे पास वक्त होगा सिफ दो मिनित का और अगर उस दो मिनित में तुम उपद पहुँच गए तो तुम मेरे प्यार के इम्तिहान में पास हो जाओगे और और तुम्हे इस हसीना के हसीन होटो को चूमने का अफसर मिलेगा एद आमसे होगा लड़ब लाढ़्ग लाएodar दे दो लड्यक्या रडरैल से लड़ लड़ ज्रिंटे लिपनले। हाई! कर दो! हाइ!! आह कि रिंए करने दोड़ से अगगा पॉड़े Supp Perd senators आह कि पुष म 사न खमती है अब तुम्हें पुरे दुनिया को बताने की कोई जरुवत नहीं है कि मैं तुम्हारी गॉर्फ्रेंड हूँ अब मैं खुद सब को बताऊंगी कि तुम मेरे बॉर्फ्रेंड हो कि से बचते हैं? वु तुम को कि स्टॠरेंपे लिए की कि तुमसा स scheduled ुब मैं अवर्फेarmए़ कि सुम्हारी वी गे की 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 कि अगओ हुआते भी पांव झाल झाल छाल झाल कर दो कर दो कर दो राच भवे को दिर पोलोंग नहीं ही ला ये तो पनाओं का है मेल नहीं हुआ धीबारी मेरा हुए नो दे धीबारी मेरा हुए नो दे एही से रादे खेल नहीं हुआ टर जो भी होई काया फेल एही से रादे खेल नहीं हुआ तूटन अचूडी कलोई उन्हें छूछे दी तल सारी रतिया हो अजनों के दल सुनों ये धनिया हम ही उता रब नथिया हो सरधा पदर्धा चरहब नाव पूर दिल सपनों नो खावो जानीन भोटर मोय तरी भी मोके पते लस धोखा हो सेज बल तो ना काहे तेल नहीं हुआ धी बारी मेरा हुए न दे धी बारी मेरा हुए न तेल एही से राते खेल नहीं हुआ तर्चो भी होई गया पेल एही से राते खेल नहीं हुआ सब्ख सिनार कखार भई कखा बताई हम बतिया वाओ भी भाई नथी उच हो खाके तु लोड़ बंगो खपियाओ भूल कर कोली चला नाबो उन्हों यरोनी योलहोनी अहपे लागे न ठीक से निसान हो तो ने काला नभिया देह नहीं छुआ धीबारी मेरा हुए न दे धीबारी मेरा हुए न दे एही से राते खें नहीं हुआ टरिचो भी होई काया फेल एही से राते खें नहीं हुआ अब तब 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 का है वेटर जी सर एक बोतर लव लाग कारे सब एही पीले बेतां दरामा कापी हमे अरे भाईया हमरे के बहुत डर लागा ताज कारे अरे भाईया उँ हसीना जब से घर में आये लना हमरा लागल के तोरा जानके साथे साथे हमरो जान चल जाए अब हम बच गए निए एक सिखाती पिये तानी टेंसल मतले हमरा लाते तोरा कुछ ना हुई अरे भाईया तु असीना के भाईक ना जनता उबड़ खतरनाक आत्मी पाँ तो पका हाँ भाईया इस समझा के उतोपई है भाई ऐसे पुरे है ना पहाँच लाग कम है भाई अरे जब बहिनी ये बंब दिया था भाई तो फोखबे न करी, पर हमारा कौनों फरक निखे पड़े वाला आज प्रोग्राम देखे के मिली की ना भाई जान, भाईया के ये मतले रहे प्रोग्राम नहीं, आज तेरे को फूल सो दिखाऊंगा बोल, पैर तोड़ों के हाथ लागात्ता तोरी कुकूर हमना बारे में ठीक से इंटोड़क्सन देले निखे अज आप घुम फिर के ते हूँ, आईये गिलवाड़े ता टेलर देखिये ले मारो रे ये तेरी तो मारो ईह उंगा एप। एप। इपुल ज़ एप। रबर प। इज तो तुछ। पर हूप आपकाहि भार की तुदादेलर ना बमे जब जाएवा अभार ना भार की तुदादेलर देखां ना अब से पर का हुआई चल या अल्ला, मैंने आज तक आप से कुछ नहीं मांगा, लेकिन अब मुझे उस इंसान से मिला दो, जिसको मैं पूरी शिद्दत से चाहने लगी हूँ सच में भाईजान, आपने तो पूरी हिंदुस्तानी पुलिस को धूल चटा दिया है और हिंदुस्तान का क्या हाल है भाईजान हिंदुस्तान का अलम तो ये है, कि पूरे हिंदुस्तान में आपी का खौफ चाहा हुआ है खौफ काफी नहीं है, देहशत फेलाना है मेरे नाम का, और उकाम तुम्हारा है ज़रूर भाईजान, अब एक मिड़ भाईजान मतलब भाई जन वो सूपर सिंग करके है वो असलम को भी बहुत मारा और मेरे को भी और भाई जन हसीना अपी को भी बहुत टोर्चर कर रहा है भाई जन उसकी इतनी आउकात शेर जब गुफा में सोया हुआ होता है तो जंगल में कुटों के भोकने की आवाजे कुछ जादा ही आने लगती है तो फिकर मत कर मैं अभी हिंदुस्तान के लिए निकल रहा है खीक है भाई जान फिरोज कोई प्रॉब्लम है क्या नहीं भाई जान कुछ खास प्रॉब्लम नहीं है आप फिकर मत कीजिए मैं हैंडल कर लूँगा मुझे अभी हिंदुस्तान के लिए निकलना होगा कुछ जिसने अपने मौत को दाओती है बाई जान सुपर सिंध नाम है उसका सुपर सिंध नाम होने से कोई सुपर हीरो नहीं होता तुम्हारे रहते उसने हसीना को छेड़ने की जुरत किये लेकिन शायद उसे मालूम नहीं कि उसने फिरोज खान की बेहन को छेड़ने की गुस्ताकी किये अब समझ लेकि उस सूपर सिंग को उपर से बुलावा आ गया है भाई जान, मुझे लगता है हसीना बहन भी उसे काफी चाहने लगी खामोश हसीना की चाहत जब तक प्यार में बतले उस सूपर सिंग के जिंदेगी को मौत में बदल दूगा उस से मेरी मीटिंग फिक्स कार जी भाई जान घर में न टमाटर बना गोभी बना बैगन बना धनिया पत्ता बाई आलू छोड़ के कुछ है निके, सबजी का खाग बनाई तु लोग घर में बैटके लूडो खेलता रहा कुछ काम हो कर भा जा बजार से सब्जी लेवा जा अरे बाउची है चाउथी गोटिया पेले ही देए बग ये हाट पूछी का पूछ गुसा पर तु ना है ये वाईया वे सही में तु उकर आज प्यार करे लगा आए पताई जे गुसा ये का बताई जे बताई ये चल तेरे को फिरोज भाई ने बुलाया ये फिरोज भाई ये कौन है अरे भाईया पता उली रहली ना उहासीनक भाई बडा खातर नाग पा चल मेरे साथ तेरे को पता चल लाएगा फिरोज भाई कौन है नहीं चलूंगा क्या बोला नहीं चलूंगा ये उठा रहे इसको आए! उसको मिलना है बोलो मेरे से खुद आके मिले निकल तेरी माँ का अगर तू मेरा खास नहीं होता तो इस वक मात के पास होता राजा बनना असान है लेकिन हुकूमत करना उतना ही मुश्किल मैंने बड़ी मुश्किल से अपनी ये सल्तनात खड़ी की है और तुम जैसे निकम्मो की वज़ा से इसे गर्त में मिलने नहीं दूगा उस सुपर सिंग को फोन लगा फिरोज खान बोल रहा हूँ बोलो फिरोज आज शाम को साथ बजे मेरे अड़ परा मिलना किसको है तेरे को या मेरे को मेरे को टाइम और जगे मैं फिक्स करूँगा मन्सूर है मुंबई सेंट्रल फैक्टरी बहुत अकड़ है तुझ में तेरी अकड़ को मौत की शकल दूगा मैं मैं डाइरेक्ट मुद्दे पराता हूँ तु मेरी बेहन के पीछे पड़ा हुआ है इसका मतलब तु अभी ठीक से मुझे जानता नहीं है क्योंकि अगर मुझे जान जाता तो मेरी बेहन की परचाई से भी खौफ खाता है तु एक समय भड़ुआ गिरी करता था छोटे बड़े नेताओं के पास लड़कियां सपलाई करके धंदा किया उसके बाद तेरा संपर्क अंडर वर्ल्ड से हुआ तेरा असली नाम करीम है और तेरी नजर पूरे भारत पे राज करने की है जो मैं होने नहीं दूँगा क्या सही बोला न मेरे बेहन तुझे पसंद कर दिया इसलिए अभी तक खामोश हो वरना आस तक किसी कुट्टे की जुर्ट नहीं हो इस तरह बात करने की सीधे सीधे बोल मेरे बेहन का पीछा छोड़ने का क्या लेगा तुझ लोंगा नहीं बस खेलूंगा क्या के बीसी मतलब वाईजान कौन बनेगा करोरपती तीन सवाल पूछूंगा अगर तीनों का सही जवाब दिये तो तुम करोरपती तो नहीं बनोगे लेकिन हाँ हम तोरे बहीन के भतार बने एक खुआप छोड़ देगा ज्यादा सोच मत आसान सवाल पूछूंगा ओप्सन दूँगा और लाइफ लाइन भी मन्सूर है पहला सवाल भारत का प्रधान मंत्री कौन है मुझे तेरे जैसे से यह उमिद थी क्योंकि तुछ जैसो की आउकात मैं बहुत अच्छे से जानता हूं अरे इसका चवाब तो बच्चे-बच्चे को पता है नरेंद्र मोदी वाह गुट दूसरा सवाल हम लोग जहां हैं यानि मुंबई यह किस राजिय में पढ़ता है आपके ओप्सन है है लगता है तो केबी सी नहीं मजाक मजाक खेल रहा है अरे इसका जवाब भी पुरी दुनिया को पता है कि मुंबई महराष्ट्र में पढ़ता है हाँ वो तो है फिरोज काफी इंटिलिजेंट है चलो अब आखरी सवाल ध्यान से सुनना और इसका सही जवाब देना जंगेज कहा है बस भाईजन बोलेते हो अभी इसे ठोब दो क्या बकरा है तू सायद तुम सुन नहीं पाए जंगेज खान कहा है अप्सन है मुंबई, सिंगापूर, मलेसिया या पकिस्तान भाईजन लाइफ लाइफ लाइण यूज कर सकते हो अगर जबाब नहीं मालुम तो लाइफ लाइफ लाइण यूज नहीं तरी लाइफ को फ्यूज करूँगा मैं तरी लाइफ अँच उबाएफ अँच तरी अभर रिषए एवजएजिया पीचे वाइफ कि वाँ पर्ण अभर अभर सवाल फिर से पूछना पड़ेगा या जवाब मिलेगा दुभाई मोहिनी डार्लिंग आप पुलिसे के ड्रेस में मोहिनी नहीं एस्पी मोना हु मैं एस्पी मोना ये कब बनी अरस्थिम ये सेस्पी मोना सर्व हमें हुकम का इकका मिल गया आपकी तलाश पूरी हुई ये सर्व जैसा दहारता है किसी से बिलकुल नहीं डरता पहले मारता है फिर सोसता है वो बारुत का गोला है वो मामली इंसान नहीं है सर्व मतलब सर्व एक क्रैक फाइटर है क्या बात है तुम्हारे तो हावभावी बदल गए पूलिस वाले इतनी इज़त दे रहे हैं पहली बार देख रहा हूं अरे मोहिनी मुझे लॉक अप में नहीं डालोगी क्या पहली बात तो ये मेरा नाम मोहिनी नहीं मोना है इतने दिनों से तो मैं तुम्हें मोहिनी नाम से ही जानता था इसलिए आदत पड़ गई है सोड़ो दूसरी बात क्या है बताओ मोहिनी अब अब सौरी मोना दूसरी बात ये कि चुपचाप बैठे रहो जैहन सर जैहन शंकर तुम हुआ हुआ है जह हुआ है सर आप इसे जानते हैं हाँ ये हमारे ही रोई एजिंसी का एक बहादूर एजेंट है शंकर लेकिन ये अभी तक जिन्दा है ये बात मैं नहीं जानता था बोलो शंकर तुम जिन्दा हो ये बात तुमने हम सबसे क्यों छुपाई हम लोग तो समझे कि तुम मारे जा चुके हो मजबूरी थी सर कोई मजबूरी नहीं थी कहते क्यों नहीं कि अपना फर्स निभाने में नाकाब रहे इसलिए अपने आपको मृत खोशित करके एक दूसरी जिन्दगी जीने लगे वो भी बैचान बदल कर जिसके पूरी जिन्दगी ही छिन गई हो वो कौन से जिन्दगी जीएगा सर अब कुछ भी कहने सुनने का कोई फाइदा नहीं ये साबित हो चुका है कि तुम डरपोख हो देश द्रोई हो तुमने रोई जिन्दगी के आँखो बे धूल जोकर है हम सब को चीट किया है चीट तो आप लें किया है साब अगर उसिन जंगेज को छोड़ने का ओडर नहीं देते तो हमारा जाता और कई जिन्दगिया बच जाती रही बात देश भक्ती की तो मैं हमेशा से एक सच्चा देश भक्त रहा हूं भक्त रहा हूं भक्त रहा हूं यह उस समय की बात है जब मैं राची मिसंग पर था पलंगिया एपिया सोने ना हिंदिया खाट चरी तुम लोग कौन हो हमारे क्लास में क्या कर रहा हूं तुरह पता देखे का आज सोमवार बाई स्कूल बंद बाई सरकारी चूटी हो चल भग्त तारू काड़ा बना के रख दिया तुम लोगोंने यहां तुम को नहीं यहां पुलिस को बुलाना पड़ेगा काफोन करके अच्छू ज्यादा लक्ष धारता रहा है तुनि सम्झाव एक राके रहा है सार आप जाके सम्झाये ना उनको मेरी बॉड़ी के तो नट डिले कर दिये हैं वो लोग जब आपकी बात नहीं मान रहे हैं तो क्या मेरी बात मानेंगे मैं नहीं जाओंगा सार आप स्कूल के प्रिंसिपल हैं आपकी बात मानेंगे वो लोग मानेंगे नहीं मारेंगे वो भी बहुत जादा सार अपना फोन दीजिये दीजिये न सार लो हलो शंकर भाया हलो शंकर भाया कर दो आपंगगगगगगगगगगगगगगगगगज और रwier किते हूँ और प्ल्ट है झालगी खाल नायगी। झालगी जल वाल पर जल झीशी गहन अुट इंस потंध किर उट πα तालगी। को ça एह आया तो अपने पैरों पे है लेकिन जाएगा अपनों के कंधों पे हमारे इलाके में आने वाले का पैर का निशान तो मिलता है लेकिन जाने वाले का नहीं फॉर यॉर इंफर्मिशन मेरे से मार खाने के बाद लोग जिन्दा तो रहता है पर जीने लायक नहीं माफ कर दी जाएदी हम राखे दोहनी के पता होगे के चाहिए बच्चे हमारे देश के भाविस्या है दुभारा कब वो लाइकन पाँख देखावे को सिस भाईल ना तही आँख देखावे के लाइक ना रही शंकर भाया बहुत बहुत दन्यवाद बेचा कर भाईया शंकर भाईया शंकर भाईया शंकर शंकर माई तु अभी ले जागल बढ़े अपने बेटा के बिना खियाईले हम कैसे सुच सकीला हाँ तुम्हे ता एक सहारा हुआ अमार अच्छा तु जाके हाथ मुधोला हम खाना लगावा तानी ठीक माई दुले राजा के आने की खुशी में दुलेनिया तो बिल्कुल लाल हुए जा रही है क्यों प्रिया दे दे पाहूं लोग आगल बढ़ान अच्छा चलो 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 जी लाइका तो बहुत अच्छा बा हमनी के तरफ से ए रिस्ता फाइनल माकी रवालो के अगर हमाना बेटी से कुछ पुछे को है तो पुछली बेटा इ लाइकी पसंद कर ली हा तीन साल तक तो रो कुंडली में कौनो लाइकी नेखी बात समझला हाँ बेटी तो हर नाम का हाँ लच्मी लच्मी नाम है का सर्मात यह नू अरे वाँ एकदम देवी जैसन रूप और लक्षमी नाम बहुत बढ़ियां हमरा केना अपना घर खातिर एकदम लक्षमी जैसन पतो चाही हमरा के रिस्ता मंजूर बाहा हाँ ठीक बाल लेकिन हमरा लागत रहे लू कि लड़का लड़की के आपस में एक वार बात को ले विकचे अरे नाना ओकर कोनो जरूत नहीं खे हमरा बेटा के तरफ से भी हाँ आबा हाँ माई आजकल गूंगो लएके मिला तरी सा बात में तोरे तकलीफ हुई अच्छा ठीक भाँ ठीक भाँ ठीक भाँ ठीक भाँ तुझा पूछी जोन कुछ भी पूछे के बाँ वाट इस और नेम हम पूछा तानी तो हर नाम का हाँ निचवा तो बताओ नी हाँ हम भुला गई नी और फिर से तो हमके बताओ में कौनो दिकत भाँ माई नेमीज राधा रावरो इंग्लिस कमजोरे भाँ हमार नाम राधा हा लेकिन नीच वहां तो लक्षमी बताओ लुहा तो जब मालू में रहे तो काहे पूछा तरह लोड़ा कहारे भीया कहारी देखा घुमा फिरा के बाद करे कोनो मतला बाना साप साप कही ता अभी हमार साधी करे के मूड नहीं खे उता माई हमके जवर जस्ती इहां लेके आईल भीया एक काम कर रहा तो नीचे जाके बोल दिया कि हमके लई का पसंद नेखे थैंक्यू भाईया भाईया उत का हाना कि हमार पहले ही से गो चक्करबा बस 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 तुता हमार काम है असान का देलू बहीन चला लक्षमी की पापा साज कही तो इह जोड़ी के जोड़ नेखे पेटा लई की पसंद हाना अरे नाम आई तो हमार दीदी हाई का सुक्रिया भाईजन सुक्रिया सलाम वालेकुमा सलाम सलाम अजसलाम अलेकुम बॉस वालेकुम असलाम मुबारको सुक्रिया भाईजन एमके मेमान नावाजी में कोई कमी नहीं आनी चाहिए जहन रखिएगा बोस तस्रीफ रखे आई जैकी भाई तस्रीफ रखे रखे रहा हूं वेटर यही हमारे बोस है उनके बगल में जो बैठा ना उनका भाई है शुगरिया अच्छी बात है यह तो हमारी खुश नसीबी है कि वो हमारे लिए आए बहुत सुन्दर लग रही है जी शुक्रे रहा हूं दुलन तुम्हें पसंद आ गई है क्या हां भाईजान यह मुझे बहुत पसंद है यह तो मुझे चाहिए उससे पहले सुहागरा तू ही मनाएगा आपका बहुत धन्नों संफादार रहा हूं मेरे साथ तो है संमत कीई बॉस Бॉस बो लोने जैकी को रूपने का लिए बॉस दुमे गया लगता है मैं अपने खावी पञता है में अपने भाईचे प्वा में और अरे सुन पद्धू, एक बार उसकी ये इच्छा पूरी हो जाने दिये, फिर तु लेजा अपनी बीबी को उठा के, हमें कौन सा उसको यहां रखना है, पॉस मैं जाओ आपकी जान पचा सकता हूँ ना, तो अपनी बीबी को भी बचा सकता हूँ, मुझ में इतनी हिम्मत है क मैं अपनी प्यार के रच्छा खूद कर सकता हूँ, मैं बचाओंगा अपनी बीबी को अब डॉक्टर सिंग यहां आएंगे और आपको वाइरस के वारे में बताएंगे, आए डॉक्टर सिंग आज एक बहुत इंपोर्टेंट टॉपिक पे बात करने के लिए मैंने ये सेमिनार और्गनाइज किया है जैसे कि आप सबको पता है कि आज नए नए बिमारियां, नए नए सिम्टम्स तमाम मरीजों में दिखाई दे रहा है और जिसके इलाज के लिए हम डॉक्टर्स और बैज्ञानिक हमेशा तयार रहते हैं लेकिन बिसेश आज एक ऐसी बीमारी के बारे में मैं जानकारी देना चाहता हूँ जो बच्चो पर अपना प्रभाव डाल रही है सर इस वाइरस का नाम क्या है अभी इस वाइरस के बारे में कुछ पता नहीं चला है लेकिन सर इंडिया में तो अभी ऐसा एक भी केस नहीं पाया गया है देखिए ये बीमारी ये वाइरस जो है ये विदेश में बहुत तेजी से फैल रहा है ये बहुत जल्द हमारे हिंदूस्तान में आ सकता है एक्सक्यूज मी सर क्या इस वाइरस के बारे में और भी कुछ बता सकते हैं आप जी जरूर मुझे पता था कि हाँ आप लोगों के मन में ये सवाल जरूर उठ रहा होगा जैसा कि मैंने आप लोगों को पहले ही बता दिया ये वाइरस बच्चों पर अपना बहुत प्रभाव डालता है जिसकी वज़ा से सांस रूख जाती है और फेफडे तक ऑक्सिजन नहीं पहुच पाती और बरीच की मौत हो जाती है इसलिए आज इस सेमिनार का आयोजन इस वाइरस के बारे में जानकारी देने के लिए मैंने आयोजित किया था और हाँ इस वाइरस के लिए दुनिया भर के डॉक्टर और सांटिस्ट राद दिन रिसर्च पर लगे हुए है कि इस वाइरस से कैसे निदान पाये जाए कमी की वज़े से हो गई है और आसंका जताई जा रही है इन बच्चों की मौत आक्सीजन नहीं बलकि किसी और वज़े से हुई है देखना सरकार आगे क्या ठोस कदम उठाती है आगे की खबरों के लिए हमारे संभात आता डियारडी होस्पिटल में बने हुए है और मीडिया होस्पिकल से मौत की खबर आते ही पूरे शेहर में को राम मत गया है हार जगह से चक्का जाम और तोरफोर की घटना है सामने आ रही है ये जो वीडियो आप देख रहे हैं ये कड्रू की घटना है इसमें सबसे ज़्यादा चात संगठन के लोग शामिल है और इसे शेहर की जंता को पाफी प्रॉब्लम हो रही है अरे मैं तुम्हें डॉक्टर सिंग बोलू या बिजनेसमैन बोलू तुमने तो कमाल कर दिया अरे एक जटके में इतना बड़ा मुनाफा करवा दिया तुमने वाह आन गया तेरे दिमाग को और तेरे शेतानी आइडिया को ऑक्सिज अच्छा ये बताइए मैंने उन मरे हुए बच्चों की जो आखे और किड्नी निकाल कर आपको भेजी थी मार्केट में अच्छा दाम मिल रहा है न अच्छा दाम? अरे बहुत अच्छा दाम मिला फूरा स्टाक खतम हो गया माशा अल्ला अगर इस तरह से चलते रहे तो हम कहां से कहां पहुँच जाएंगे? अब भीज रहे हो अच्छा दाम? यहां किड्नी और आखों की बहुत जरूरत है, लाइन लगी पड़ी है मैं जब तक हास्पिटल में बना हूँ खान साहब, सप्लाई जारी रहेगी, आप मेरे हिस्से का ख्याल रखना अरे फिकर नॉट डॉक्टर सेंग, तुम्हें तुम्हारे हिस्से से बढ़ कर मिलेगा, खुदा हाफिस खुदा हाफिस खान साहब हाँ बोल भाईया नंदू के फोना ही रहे हुकर घरवाली के पेटे में बहुत दरद्व भाईया, आप जल्दी से आजें भी या ठीक भाई ट्थारे हिर यिरुगन यपका हिनुम्हार wr़ खन्माफो धन्माफोग leader अश्षण गषफिस दसे जढ़ लो िक तरह जसले कि अवां चैन पर यदों ли जह एाहँ संधी कि अभाइस नहीkiej परकोया कि अर सब्सें कर हाँ मुदुऊँ एары । कि अप समया कर दो, बुदे के अपा है आुपा राग नर मुथंचुकर राता है नह और धिसना पराप कततत Shh अगया खुभ को आ Отप़ का से तजब दे थां को da अृघ एक मिनट, एक मिनट, आप लोग यह रुकिया सब ठीक हो जाए एक मिनट, का इक मिनट वान report एक मिनट, का इक मेचिsky जाए एए रूख इबच्चन के लेके कहां उसे तोरा का मतलब तू अगर आपन खैरिया चाहत हो तो यहां से निकल जो देश के हर बच्चन से हमारा मतलब बाह अर अहल बात तोहनी के तोहनी के फेस के डिजाइन तह हम दू मिनट में चेंज कर देब एए यही से ना मानी मारा उसाने करा के सच सच बाल भाईया भाईया एमें हमार कोनों गलती ने के हम सिर्फ इस सब काम पईसा खातर करने टॉम्हाइ गए यही तुम्हों के यहालत किसने की कहीं किसी डाड़ी से टकरातो नहीं काये एको ग्राय का अदमी मिल गए लाहल उहे मार बार के हमनी के यह दसा कर दिया लास बहुत दर्द हो रहा है ना बहुत जयदा आपको भी देखती है पर अदमी यह प्राय बहुत ज़र ज़र बार के हमनी के यहालत कहीं लिए सर्फ इक्स्क्यूज मी तुमने इन सब को मारा है गुण्डियों तो किसी को भी मार सकती हो राइट तुम इंसान के खून की कीमत जानते हो सबका बलड ग्रूप अलग-अलग होता है हर इंसान को इज़ट के साथ जीने का हक होता है खेर छोड़ो तुम्हें जरा भी अंदाजा है अगर किसी के हाथ पेर तूट जाए वो हड़ी जुड़ने में भी वक्त लग जाता है और जब तक जुड़ना जाए छोटे बच्चे की तरह उसके 24 गंटे ख्याल रखना मतलब ये मैडम जी क्या है ये लुक किसी भी माबाप का सपना चुराकर अनाथ पनाकर रोड पर भीख मंगवाएंगे इन पॉसिबल ये मैं नहीं देख सकता गोलू हा भी या मरहम पट्टी लगवा के ये लुक इन के घर पहुंचा दिया ठीग भी या भाईया मेरा तो को दो इतर इना इलाच हो रहा है ना चुक चाह भैठो लबेठा थैक्यु बैया थैक्यू बैया हलो सर अ कुछ गलत बोल दिया हो तो कौनो बात ना अगर आपके जगह हम होती तसायद यह कहती नाइस आइम डॉक्टर संचिता हमार नाम संकर वाव मेरी नाइस नेम अब बहुत अच्छे हो बहुत आपको एक बात बोले क्या अप बोली ना आप मुझे अच्छे लगने लगे है आई लव यू अरे नंदु भाईया गुडिया ता पढ़े में बहुत तेजबिया हो अरे तो पहिन का करवा वाँ लागता बहुत पढ़े लेव संकर भाईया हाँ शंकर भाईया बोली गुडिया कैसन भीया बहुत बढ़िया भाईया लेकिन रगवा के बहुत याद करत रहली एक पार आके मिल लेवन भाईया तो ओकर दिल बहुत खुश हो जाई भाईया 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 गुडिया पर भीशेश ध्यान रखिया भाईया डर्द हुआ डर्द हुआ नहीं गुड़ बॉय चिंदा की कोई बात नहीं है जी मने इंजेक्शन लगा दिया है कुछ मेडिसंस में लिख देती हूँ महमुली सब खारे टाइम टाइम पर दे दीजेगा जी रॉक्टर सब ठीक हो जाएगा जी थैंक यू डॉक्टर थैंक यू टेक्यर तो तो आप यहाँ बॉस्पूरी ना आवे समझती हूँ लेकिन बोलनी पाती कात था बादू जी से तो के पते ना रहे कि हमी हमी लग मुझे क्या पता अच्छा ए साथ बज़े तो ही न बला अलूहा मैं बोली थी मेरी चुट्टी साथ बज़े होती है हम सोचने खेर ठीक बजा था नि अरे बैठे न इतनी भी क्या जल्दी हो रही है एक बात बताओ हम तु हमसे हमारा साथी के बारे में काहला पुछले रहा हूँ अप आपको पता है इंसान का दिल एक मिनिट में 72 बार धड़कता है लेकिन जबसे मैंने आपको देखा है मेरे दिल की धड़कने और बढ़ गई है ओ हैसन बात बा मेरे दिल में जो था मैंने क्या दिया कबसे मैं ही बोले जा रही हूँ आप भी कुछ बोलिये न अब हम का बोली ज़ा उन हमारा बोलेगे तो उन तु ही बोल देलू हम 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 आपको याद करना मेरी आदत बन गई है आपका ख्यार रखना मेरी फेतरत बन गई है अपसे मिलना मेरी चाहत बन गई है आपको प्यार करना मेरी सरूरत बन गई है तौहरा सुन्दरता से भी सुन्दर तौहरा वाजबा बाते बनाना तो कोई आप से सीखे खेर का बात बा इतना रात के फोन कई लू अपसे मिलने का मन कर रहा था क्या कल सुबा आप हॉस्टियर के सामने आ सकते हैं काहे न जरूराई वाव तांक्यू गुद नाइट ओके बाइ अरे शंकर बेटा अरे शंकर बेटा हम्रा किना एको फंक्षन में जाएके बाँ हम्रा के छोड़दा माई काबत बाँ हमके जरूरी भाडा लेके जाएकबाँ हाथ हम्रा के छोड़दी है फिर लेके चल जई हा हम रंदू के बोल लेता नी तो के छोड़दी अच्छा ठीक बाँ याद से बोल दी हां रंदू के आहां में बजार करता नी हाँ थेंक्यू जीजु गूल मेरे सांध में अचिला नुक्या आपढ़ा है तुम भी चलो ना मेरे साथ तू चला हमाओ तानी ठीक है जल्दी आजाओ जी बिल्कुल अब सब बढ़ियाबा हाँ हम रहके देर होता हम जातानी चली ठीक बाद नमस्ते अच्छा नमस्ते सॉरी बेरी सॉरी अंटी कौनो बातना इतना भीडभार में धक्का मुखी हो ये जाला इलेकी बहुत खुबसूरत भी हा ये हमर पुतो बनने के लाइक हो अच्छा बेटा तो हर नाम का हा संचिता संचिता बैनर जी बहुत सुन्दर साधी में केकरा साथ है यालवड़ू अरे मैं अपने होने वाले पती के साथ आई हूँ अरे, अरे सुनी है अरे सुनीटो अरे, अरे सुनीना, चलीना, ये एड़ के मैं तू इंहा माई? अच्छा, तो इह भाड़ा हाँ अरे यार, आधा घंटा हो गई, माई अभी तक सी आईडी रेखा पूस्त आज कर रहाल भी है हमके तो डर लगा तो संजीता कहीं कुछ आगे चलना चाहे ए भीया, तु तनिकव टेंशन मतला, अगर काकी न मनी है न, तु भाग के भाजी के साथे बियाख कर लिया हाँ, और भाग के कहाँ जाई तो रहा नानी की हाँ अरे ना भाईया, बहुते जगवाबा चप सारे भागे भागावे के बात मत कर, बस ही मनाओ की माई के संजीता पसंद आजाए शंकर हाँ माई इलेकी के घर कहाबा इह होस्टल में रहे लिए लेकिन अगर साधी के जहां कहीं भी रहा थोखे, एके जाँ छोड़ क्यावा काम हिल माई, पसांद निखे का तू जैबा छोड़े, कि हम नंदू की साथे लगा दे ठेक मामाई चाला सारी अगर माईतों के कुछ उल्टा फॉल्टा बोलो लो कस्ताब हम माई के तरब से माभी मांगा दानी कोई बात नहीं शंकर इसमें तुम्हारी क्या गलती है गलती है महरबा अगर हम प्यार कर इसे पहले अपना माई से परमिसन ले ले रहती ता हमारा साथे साथे दुहार दिल ना टूठित हाँ, लेकिन कर भी क्या सकते हैं अच्छा, शंकर तुम जानना नहीं चाहोगे तुम्हारी माने मुझसे क्या क्या कहा अब जानके का हुई पर एक बार सुनतो ले थे जाय था एरे सुनतो लो अच्छा सुनो मेरी और तुम्हारी मा के बिच में क्या क्या बात देखा बेटी हमार बेटा शंकर ही हम राखाते सब कुछ बा हमर दुनिया हम जिये के हमेशा सही शंकर के पसंद हमार पसंद हो पेशक हमरो पसंद बाड़ो लेकिन हमार एको शर्त पा शर्त न एको माई के गुजारिश समझीत बेटी, तु शादी के बाद हमरा के हमरा शंकर से अलग मत करिया हमरा जी ये के सहारा मत चिनिया आप कैसी बात करें है मैं एक बेटे को उसकी मा से अलग करने के बारे में कभी सोच भी नहीं सकती और शादी के बाद, शंकर और मैं हमेशे आपके साथ रहेंगे माजी और एक बात कहों माजी हाँ बिटी मेरी मानी मैं, मैं बिना मा की पली बड़ी हूँ लेकिन आज आज इस घर में मुझे मा मिल गई है और हम रखे बेटी क्यों? कैसा लगा? अपनी खुश नसीबू कि मुझे इतना अच्छा परिवार मिल गया और मा का प्यार भी, जो बजबन में मुझे मिल नहीं सका भगवान आपका लाख लाख शुक्र है क्यों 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 कि व हमार लाक क्योंकि इज प्यू узнаते भी, ये लिए, अपड़न अवा फिस अवारी, इज अजू आए, च्यू क्यों क्यों क्या कर रहे हो माजी आप? मटर चिलता नहीं, खाना बनाए खातिर बाद में बनाओ, ठीक है? अभी मैंने कुछ बनाया है, रसमलाई तु अपना हाथ से बने ले बढ़ा रसमलाई, पेज कीजिए पसंद आया? बहुत बढ़ी अपा, तु भू खा के देखा बढ़ी अपा, अच्छा है अब मैं खाना बनाती हूँ, अब बैठिये भाईया से बात करा है हाँ भाईया जी बबुनी के सब समझ सरे ठीक हुआ भाईया जी एके फीजे खाएगे मन रहे, खिया देनी हाँ, ली बात करी नमस्ते भाईया खुश रहा भाईया, आप वापिस कब आओगे? अरे बाबु, हम जल्दी आके मिल अपतों से कौनों चीज के दिकत निखे ना? ना और हाँ, कोई शाही ता फोन करी है अस्पताल में और भी मरीज है, तेरे वज़े से सबको प्रॉब्लम हो रही है, मुझे और कोई काम नहीं है क्या? सुनाई दे रहा है के नहीं? रोना बन कर, और निकल यहां से, कबसे समझा रहा हो समझ में नहीं आ रहा है क्या? यह क्या तरीका है किसी से बाद करने का? तुमारे अंदर कोई तमीज है के नहीं? क्या करो मैडम, कबसे बच्चे की लाश लेकर रो रही है लाश? देखे ना डाक्टर, का हो गईल? क्या हुआ तुमारे बच्चे को? मर गईल, हमार बेटा खतम हो गईल, सब कुछ एवागाद चल गईल, हम रहा के छोड़ के तली तो मैंने इसे चेक किया था मामूली सही बखार था और आज अज़्जानक से का होई? सलाम वालेकूम खान साहा वालेकूम असलाम डॉक्टर सेंग, अगला स्टॉक कब तक भेज रहे हो? जी, कंसाइनमेंट रेडियो हो गया है एक्स्क्यूज मी सर, मैं आए काम इन? एक मिनट होल करिये जनाब यस डॉक्टर सर, सौरी सर, डिस्टिर्बंस के लिए पर मुझे आपसे बहुत ज़रूरी बात करने हैं, वो भी अभी तेल में सर, आज और एक बच्चा मर गया और मुझे लगता है हमारे आस्पिटल में ये किसी के गल्ती की वज़े से हुआ है सर वाट यू में, ये क्या बाकास कर रही हैं आप सौरी सर, लेकिन मैं सही बोल रही हूँ क्योंकि मैंने कल उस बच्चे का चेक अप किया तो उसे बस महमूली सा बुखार था ऐसे कोई बमारी नहीं दे जिसके वज़े से उसकी मौत हो जाए कुछ तो फ्योट बड़सो स्टाप इट, प्लीज आपको पता होना चाहिए कि आज कल लोगों की खेलते कूटते, हसते फिरते अचानक मौत हो रही है और वो बच्चा तो फिर भी मिमार था लेकिन मुझे लेकिन प्लीज जो जिन्दा है, जाकर अपने वाड़नोन की देख रेक करो प्लीज, गो डू योर जॉब प्लीज जाओ और हाँ दर्वाजा बंद करके जाना हलू सर कौन थी ये लड़की सीवाजे डॉक्टर मुझे लगता है ये लड़की बहुत चालाख है इसके ओपर बड़ाबर निगा रखो कहीं ऐसा नहो हमारे रास्ते का कांटा बन जाए नहीं नहीं सर सब मैं मैनेज कर लूँगा ध्यान लगवागे से ओके से का बाद बा बड़ी परिसान लगा तरू हम तो उरे परिसानी के वज़ा जान सकीला अज हॉस्पिटल में एक बच्चे की मौत हो गई उसी को लेकर मैं सुभे से परिशान हूँ अरे हॉस्पिटल में तो मौत रोजे होत रहला इमें इतना परिशान भिला एक आजो रद्बा शंकर तुम समझ नहीं रहे हो जिस बच्चे की मौत हुई वो पूरी तरह से ठीक हो गया था उसे बस मामूली सब उखार था अच्छा तक कुछ पता चलाल मौत के वज़ा वही तो पता नहीं चल रहा है और तो हर सीनियर डॉक्टर ने कहा है कि इस मामूली से दूर रहे अगर वो बच्चा के मौत बीमारी से ना कौनों दूसरे वज़ा से भाहिलबा तर सच कभो ना कभो सामने आई बे करी तू टेंसन ना ला शंकर उस बच्चे का चेरा मेरी आँखों के सामने बार बार आ रहा है जब ये भूलने की कुशिश करी है उसकी मा के रोने की आवाज मेरे कानों में बार बार गुंच रही है जैसे के वो मुझसे हिस्साब मांग रही है क्या होगा शंकर सब ठीक हो जाई आखे शंकर तुम कहना क्या चाहते हो सर क्या एक नामी होस्पीटल में क्राइम होना संभव है ये कोश्चन में इसलिए पूछ रहा हूँ क्योंकि जिस हस्पताल में घटना घटी है उस पर आस्तर कोई आरोप नहीं लगा है शंकर तुम तो जानते ही हो कि वो हॉस्पिटल इंसानों द्वारा चलाया जा रहा है और पैसा इंसान से कुछ भी करा सकता है तुम्हारा शक सही भी हो सकता है सर मुझे इस बात पर भी सक हो रहा है कि कहीं इसमें चंगेज खान का भी हाथ हो सकता है क्या चंगेज खान? आखिर तुम्हें ऐसा क्यों लगता है कि इसमें चंगेज खान का हाथ हो सकता है सर, चंगेज हर तरह का क्राइम करता है अगर हस्पीटल में किसी भी तरह का क्राइम हो रहा है तो ये पॉसिबल है कि उसमें चंगेज भी है अगर तुमें शक है तो तुम हस्पीटल की गतिवीदियों पर नजर बनाए रखो और हाँ, हमें इंफर्मिशन मिली है कि चंगेज खान इस समय राची में ही है उस पर नजर रखो और हमें इंफॉर्म कर दे रहो ओके सर चीज़ा सलाम अलेकुम खान साब और डॉक्टर, क्या कर रहे हो, कहीं बिजी तो नहीं हो बिलकुल बिजी नहीं हो, एक धम परी हो, आप हुकुम तो करिये अरे भाई, हम आपकी राची में हैं अच्छा, आप एड्रेस भेजी, मैं अभी पोस्ता हूँ आज आओ, आइम बेटिंग सुनो, मुझे एक बहुत जरुरी काम है, एक चोटा मोटा आप्रेसन, आप लोग पूरा का लीजेगा, ठीक है? ओके साथ अच्छा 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 प्लीज रोकिए भाया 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 उस गड़ी का पीछा करना है, जल्दी करें अच्छा Wie? आओ डॉक्टर सलाम वालेकुम खान साब वालेकुम असलाम तरशीर रखिये शुक्रिया क्या लेंगे? पी कॉफी? नो थैंक्स यहां आते हुए आप पर किसी को शक तो नहीं हुआ हजारो को मौत के गाट उतार दिया आज तक तो किसी को शक नहीं हुआ तो अब क्या होगा कान साब? हमारा यह अस्पताल का धंदा माशाआलला बहुत बढ़िया चल रहा है इसमें और तरक्की हो इंशाआलला मैं गैरेंटी देता हूँ 100% इस धंदे में तरक्की होगी क्योंकि आजकल हजारो बिमारिया हो रही है और लोग अस्पताल आ रहे हैं इलाज कराने और जिनकी किस्मत फूटी होती है वो हमारे अस्पताल में आते हैं इलाज कराने मैं क्राइम की दुनिया का बाश्या हूँ लेकिन क्राइम के मामले में आप मुझसे कम नहीं है, अच्छे खासे तंदुरस आदनी की आखे और किड्नी निकाल के, उन्हें आक्सिजन की कमी बोल के मौत का सर्टेफिकट दे देते हैं, इतना तेज दिमाग तो प्रफेशनल किलर का भी नहीं होता पैसा खान सहब पैसा, पैसे के खातिर में कुछ भी कर सकता हूँ, अभी तो सिर्फ बच्चों को ही मार कर पैसा कमा रहा हूँ, अगर मेरी पैसों की भूख पढ़ी, तो एक दिन बच्चों के साथ साथ बूढ़े भी मेरे टारगेट पर होंगे इसी के बारे में बात करने के लिए मैंने आपको बुलाया है मतलब? मतलब ये कि अपने पैसे की भुग को बढ़ाईए बच्चों के साथ जवानों को भी उपर पहुचाईए इस मुल्क में जितनी ज्यादा मौते होंगी उतनी ही ज्यादा हमारी तिजोरियां भरेंगी इंसादला, हैसा ही होगा कान साब वान्डफुल है रशीद, कौन है माहा, मार दो उसे जी भाईजादा, अरे हाँ, पकड़ो उसे वर हाँ भाग गई तो हमारा फोल खुल जाएगा भाग गई मतलब आप जानते हैं उसे हाँ कहाँ साब हमारे ही हास्पिटल की एक जुनियर डॉक्टर है अगा इसको अगा इसको अगा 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 रहीट, मिली की नहीं वहाँ सॉरी बचके भाग गई वहाँ बचके भाग गई? वेवकूफ काँ साब, एक एक सिरे निंजी दीजे एक सिरे आलो सुनो हास्पिटल के पीछे जो हास्टल है ना वेवक कर गई हो लिए जी बचा वाइस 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 ना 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 जो खieving प्रम से प्लब हैं? च Warmth! चिर्म एंडाओाओ, छआनु भी ऑाओ, जन जानु लूखता यदिए मैरा्ओ जर्म से शर्वाओ आजा याओ नांत interest मней लाओाओ! कशेगं? गुए लुए दूस्री काड़ी डाजाओ गुए उद्था कापा हुआ था प्रेवी शैदा पूरिये चाप चाहिए इसमें थाया बाड़ा टाज मत चाए बाता पोरा में बारी लागाता यह उआ बढ़ाधा बुछाप चल्यादा पूस्ताज मत कर तो बताई भा कहा जाये के भा? चल बताता हूँ कहो बतावला ना बोराव में का भा? छोड़ा जाये था हमार वड़ावा था हमनी कली डियर सा भाई के लिए ये आपन पचास रुपग वा वापस ना लबका कौनो बात ना वह इसे भी जी एश्टी मिला के हमार दूसा तो होते रहे राशित रड़की बली ये लीजे सबूत वेरी गुट ला लाओ लाओ इसे एक बनेट गुट ए रुक हाई जाओ नकाली नोट देके गई ले हैं भाई साप कहा बाने चल जाओ यहां से वो अभी बिजी हैं तब तुम ही दे दो मेरा पैसा बाद में उनसे ले ले ना बोलाना चुप चप जायां से इसका मॉबाइल है मॉबाइल मेरे पास है लाओ से मुझे ठीके थिल कैसल ना भी चेल निकाल नही तो तेरे पाल दो पैसा है न वो भी छेल लूगा सलाम वालेकुम खान साब वालेकुम असलाम वो लड़की मिली क्या लड़की मिल गई है आप होटल मेराम कीजिये हम लोग अभी आए उसको ऐसी मौत दो कि दुबारा कोई ऐसा करने की हिम्मत न कर सके डॉक्टर साब इसका क्या करना है जान से मार दो इसे रुक्ट मार देना यार लेकिन पहले मुझे अपनी आग तो बुझा लेने दो वैसे डॉक्टर कमाल का ड्रक्स है ना चकले इसे वेरी गुड आइडिया स्कूट चकुने का तुम मजा ही कुछ और होगा तुझे वीडियो बनाने का बहुत शौक है ना आज हम बनाएंगे वीडियो और उसे वारेल भी करेंगे जैके कमान पाँ पाँ, पाँ पाँ अपाँ वोई खिल हम कर दो дав… जिल हुआब फजर करोखना शोच्छ दोजब दोचसां निया पॉआ हूआएए Help! कुछ दोआऴश का दोचसां हॉआए कर दो कर दो दो को लो मारती है, हैं तो टुझाथ नाइक कि पताओ, कि यह दॉटर सेंग आसे हैं होस्पिटल में वाले महासूम बच्चों के आखे और किणी निकाहएं कर चंगे इस हाँ को बेचता है बेचता है, बिचता है यह डोक्तर के नामे जलाद है, जलाद है पर यह चूड बोल रही, डॉक्टर भगवान का रूप होता है, और यह आपको पता होगा, मैं किसी की जान कैसे ले सकता, देखें, मैं एक डॉक्टर हो, शरीम डॉक्टर हो, मुझे जाने दो, मैं आपको इतना पैसा दूँगा, कि आप माला माल हो जाएंगा, प्लीज लेकिन तुने तो उसाथ को भी पार कर दिया, तो इंसान हो ही नहीं सकता, बहुत ज्यादा इंतेजार नहीं कराऊंगा, जंगेज को भी जल्दी भेजूँगा तेरे पास, निकाल दूँगा, कर देंगा है खोईलो रह पाँ जाओ, मिलता माँ जाओ खोईलो रह पाँ जाओ, मिलता माँ जाओ अधी पुरा नई खे भाहि रिदानी प्यार जनले मका हो, पोच गोईल चार जनले मका हो, पोच गोईल चार प्यार के असार वाघोरा इलो कोना कोना शट जाली पहुद जान, एहो है मर सोना प्यार के असार वाघोरा इलो कोना कोना सट जाली पहट जाल ये हो आमार सोना पुझो नाही दोरत बाड़ा कोई सोन बारत आधिया तठी चलेला पुरा सोरण कोनी ही लेह पेता रस रस दा सुना ओ जनले बकाओ वजगोईल चार जनले बकाओ वजगोईल चार बजगोईल चार बजगोईल चार जाहे बहाँ जेदा पाच हो छोड़ा बना जब ले बुताई नाहीं आच हो पॉला अराब पी अफेर होई रात गालना परबलम में पुझा सोनी गवार बजगोईल चार जनले बकाओ वजगोईल चार वो एक टेक्सी ड्राइवर था बेवकूफ हम जानते हैं वो टेक्सी ड्राइवर नहीं राउ का एजेंट था जैकी पुझे मार नहोवाले को हम तेरे साथ दफन करेंगे छोड़ेंगे नहीं उसे हमारा वादा है तमसे यह किसना अच्छा है ना हम दोग ऐसे अच्छा है पनीप करेंगे तमसे मुझे मालूम था मेरे भाई को मारने वाला कोई मामूली इनसान नहीं होगा सिन ये तेरी मौत बहुत हाई-फाई रखी हमने बस इतना जान ले कि मैं तेरे लिए यमराज हूँ फर्क इतना है कि यमराज मरने वालों के पास जाता है और तू खुद मेरे पास चल के आया है तू मारेगा हमे अबे तू मारेगा हमे अपे तू मारेगा हमे किल दिस बेट मैं झाल ढड़ह चाल शर्फ बढ़ा! बुब अर्फ! बुब अर्फ राँ! आँ! का जाओ जर्क aik भान치가 ऑंवासा जानी है इंहाँ अपानीप जढसे जाए। जाए हिन्सर शंकर हमने सुनाया के चंगेस खान इस वक्त तुमारे कबजे में है यस सर और अम मैं इसे हमेशा के लिए आजाद भी कर रहा हूँ तुम ऐसा कुछ भी नहीं करोगे बल्कि सही सलामत उसे हमारे पास लेकर आओगे नहीं सर इसका फैसला मुझे अभी करना है आप इजाज़त दे या ना दे शंकर बात मेरे इजाज़त देने या ना देने की नहीं है शंगेश खान ने अपना काला बजार और क्राइम पूरे दुनिया में फैला रखा है हम उससे सबसे पहले पूछेंगे उसके क्रिमिनल वर्ड को फिनिश करेंगे फिर उसके बाद उसे बात को समझा करो तुम इस वक्त उसे नहीं मारोगे नो सार ट्राइटू अंडेस्टैंड अमारे उपर पॉलिटिकल प्रेशर भी है शंकर शंकर मैंने तुमारे बहादुरी पर कभी भी शक नहीं किया लेकिन ऐसी कौन से मजबूरी थी जो तुम्हें अपने आपको म्रित घोशित करना पड़ा अहां शंकर तुम्हारी कहानी सुनके ऐसा तो कुछ नहीं लगा जिसके कारण तुम्हें अपने आस्तितु को छुपाना पड़ा मजबूरी तुथभ पैदा हुई सर जब आपका कानून चंगीज को सजा नहीं दिलोवा पाया और हो भाग गया तो क्या भागने के बाद चंगेज ने तुमसे बदला लेने की कोशिश की कोशिश क्या सर उसने तो मेरी पूरी दुनिया ही खतम कर दी माजी अरे वह सुन्द लगा ताड़ू बाकी एजा अचानक कैसे अरे आपकी याद आ रही थी तो सोचा अपसे मिलते चलो बहुत बढ़िया आओ चलो बैठा आजसे माजी आप मेरे हाथ का खाना खानी के आदत डालो और आराम करने के भी क्योंकि शादी के बाद मैं आप अरे तुझे क्या लगा था मैं हमेशा के लिए पिंजरे में बंद हो जाओंगा मैं शेर हूँ शेर जो पिंजरे में नहीं खुल्ले में घुमता है तेरे कोई आखरी इच्चा है तो बोल क्योंकि वक्त नहीं बचा है तेरे पास तुखुद मेरे हाथों मरते मरते बचा है तेरी आउकाद नहीं मेरी कोई भीक्षा पूरा करने की लगता है कि तू भूल गया कि तेरा अपना परिवार भी है इसलिए तनी अकल कर बात कर रहा है हमारे बीच परिवार को मतला बस तो देखते जा माई! मैं कहां भी है? शंकर तोजय कहां शुणीम्ट इट जट、माई माइ रहा को अला माइ है माइ संजित ए संजित कोषिना हुटो की अरे जीने के लिए बड़ा जिग्रा होना चाहिए तेरे जाने के बाद कोई राव एजेंट मेरे नजदिक आने की हिम्मद भी नहीं करेगा भगवान के क्रीपा से मैं बच गया लेकिन सर अगर उस दिन मैंने चंगेच खान को मार दिया होता तो आज मेरा प्यार मेरे पास होता और मेरी माँ भी मेरे पास होती शंकर वो ओडर मैंने हाई कमांड के कहने पर दिया था मुझे गलत मस समझो आपको ही नहीं मैं अपने देश के पूरे कानून बेवस्था को गलत समस्ता हूँ और इस रौ एजेंसी से तो सक्त नफरत करता हूँ शंकर तुमारा गुस्सा जायज है हम तुमारे माँ और प्यार को तो वापस नहीं ला सकते लेकिन इस देश के सैकड़ों बच्चे जो इस वक्त चंगेश की गिरफ्त में है उनका भविश्य तुम बरबाद होने से बचा सकते हो और अब तो हमारी सरकार की भी आँखे खुल गई है वो चंगेश की गिरफ्तारी नहीं उसकी मौत चाती है चंगेश खान ने सिर्फ तुमारा ही नहीं बल्कि सेकडो परिवार का सुक छीना है और तुम्हें उन सब का बदला लेना होगा अब हम और टाइम वेस्ट नहीं कर सकते फिनिश हिम और दिस इस माई ओडर आज की सबसे ताजा खबर अभी अभी हमें विशेश सूत्रों द्वारा मालुम चला है कि अंडर वर्ल डॉन चंगेज खान ने बच्चों को मोहरा बना के सरकार से अपने आदमियों को छुड़वाने की शर्द रखी है और सरकार को उन्होंने 48 घंटे की मोहलत दी है सरकार ने ततकाल बैठक के लिए सभी अधिकारियों को बुलाया है सरकार भी आपके सामने घुटने टेक देगी हम सही बोला हलो मैंने तुम्हें अड़ 40 घंटे का समाई दिया था तुम्हें अब तक मेरे आदमियों को नहीं छोड़ा है अब इस देश का भविश्य मेरे हाथ में है इन सारे बच्चों की कतल की जिम्मेदारी तुम्हारी होगी समझ गई तुम प्लीज, प्रिसें टुमे उन बच्चों को कुछ मत करना आप अंदर नहीं जा सकती मेरा चंगेज खान जी से मिलना ज़रूरी है मैंने बोला ना कि आप उनसे नहीं मिल सकती आप एक बार उनसे बात करके देख लिजे कौन है ये? शायद वो फिरोज खान की बहन है सर फिरोज खान की बहन? बुलाओ इसे ठीक है सर गार्ट? जी सर उसको अंदर आने दो जाएए असलाम वाले कुम वाले कुम असलाम क्या बात है? मेरे भाई को जान से मार दिया फिरोज को मार दिया? किसने? रॉइ एजेंट शंकर ने क्या? शंकर जिंदा है? लेकिन वो है कहा? लेकिन अब हम उसे मरते वे देखना चाहते हैं इस पूरी काहिनात में मेरा मेरे भाईजान के लावा कोई नहीं था आप उसे मार डालो जसकिल है प्रॉब प्रॉब एजे पार! मैं जादा देर नहीं करना चाहिए, खत्म कर दो चंगे इस खान को मैं मानती हूँ कि तुमने मेरे भाई को मार दिया कि पर मुझे इसका जड़ा सा भी गम नहीं है क्योंकि मुझे पता चल गया था कि मेरा भाई चंगेज खान के लिए काम करता था रहो रख चीनी डालने से जहां चीटियां भी नहीं आती मातू कैसे आ गया यहां चीटी ही नहीं कुछ देर में चील कवए भी आएंगे अबे यह चीडिया का गोसला नहीं शेल की गुफा है भले ही ब्रह्मा ने तेरी मौत ना लिखी हो लेकिन आज तुई यहां से जिन्दा नहीं जाएगा लेकिन उसी ब्रह्मभाजी ने तेरी मौत लिखी है मेरे हाथों से और आज के ही दिन भाएया लुप्य ईचू को भाएया बाएया बाएया अ मेर दोवड़ी बाएया बाएया बाड मठ मारू परी मौड़ Changing बाएया बाड मारू बौड़ में जाखे is नहीं करूए नहीं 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 हो अगार शंकर। चोड़ो पुझी चोड़ो मझें चोड़ो —- विए चोड़ो मझें मुझें मानने का ख़ाफ दिखता है चंगेज हैदर खान को परे मॉत कस सौधागर हूँ मैं वेया ऐख आफान, पैदा किसी की लिए मर्दी से हो, लेकिन मर्ता मेरी मर्दी से है. किसी को मैं जब चाहूँ तब मसल सकता हूं, तुर एक तु है, जिसकी आँखो में मेरे लिए खौफ नहीं है, डर नहीं है, लेकिन आज, आज तेरी आखों में वो खौफ और डर दिखेगा। तू जरेगा और चिलाएगा। जिंदकी की भीख मांगेगा। शंकर! वड़ाओ! शंकर! तेरा हिंदुस्तान हमेशा मेरे पैरों के तले था और रहेगा। शंकर! शंकर उड़ाओ! अगर आज तुम नहीं उठे तो वो हर माँबाप का कॉक्सूना हो जाएगा। तुम्हें इंदुस्तान की कसम है! इंदुस्तान की कसम है! शंकर! उठजाओ शंकर! शंकर नहीं उठने ओवाला! शंकर कंहएँ! एक बार और ख़तम शंकर! हाँ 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 शंकर यू आर ग्रेट यू यू आर किंग शंकर तुम जीत गए मुझे छोड़ दो माफ कर दो शंकर मैं मैं बादा करता हूँ आज से सारे निगल दर्ड़ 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 क्या बोला था तू क्या बोला था तू क्या बोला था तू दर्ड़ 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 यह संकर सिर्फ उस संकर से डरता है तेरे जैसे रास्ते के कंकर से नहीं और दर्ड़ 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 वो लोग हैं जो मर कर भी जमीन में छुप जाते हैं हम हिंदुस्तानी मरने के बात भी आग से खेलना पसंद करते हैं जाए स्रीराम जाए स्रीराम प्रक। जाए शंकर भारत माता की जाए पर बाज तो तो पता का है मेल नहीं हुआ दिवारी मेरा हुए नो देल दिवारी मेरा हुए नो देल एही से राते खेल नहीं हुआ तर जो भी होई कया पेल एही से राते खेल नहीं हुआ तूटला चूडी कलोई उने छूछे दितल सारी रतिया हो आजनों का दोल सुनों यो धोनिया हमही उता रब लतिया हो सर्धा पकर्दा चरह बला हो पूर दिल सपनों रोखाओ जान इन भोटर बोय तरी भी मोगे पते लस धोखाओ सेज बल तोना का है सेल नहीं हुआ धीबारी मेरा हुए न दे धीबारी मेरा हुए न दे एही सेल आते खेल नहीं हुआ तरी चो भी होई काया भेल एही सेल आते खेल